नमस्कार दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। सो, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हिमाचल में होने वाले किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे। सो, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर टैप कर दे ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। सो, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following is not a mosquito borne disease. तो आपके ऑप्शन है डेंगू बुखार, एलिफेंटाइसिस, पीला ज्वर, टाइफाइड। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा option number D, typhoid. Okay, और टाइफाइड किस वजह से होता है? तो टाइफाइड होता है साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया की वजह से। ओके, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following snakes is an oviparous snake. निम्न में से कौन सा एक सर्प अंडज सर्प है? तो आपके ऑप्शन है भारतीय कोबरा, वाइपर, रैटल सर्प, हिमालयी पिट्स वाइपर। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय कोबरा। ठीक है, और कोबरा एकमात्र ऐसा सांप है जो कि घोंसला बनाता है। ओके, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The largest living flightless bird is, सबसे बड़ा उड़ान विहीन जीवित पक्षी है। तो आपके ऑप्शन है बतख, कीवी, शुतुरमुर्ग, पेंगुइन। जो भी आपको ऑप्शन दिए गए हैं ये सभी पक्षी आपके उड़ान विहीन पक्षी है, पर आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सबसे बड़ा उड़ान विहीन पक्षी है। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, शुतुरमुर्ग। ओके, और सबसे छोटा कौन सा है? तो आपका आंसर होगा ईमू। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the best source of vitamin C is. Vitamin C का श्रेष्ठ स्रोत है। तो आपके ऑप्शन है सोयाबीन, मशरूम, सिट्रस फल, दालें। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ए दिया है सोयाबीन। तो सोयाबीन किसका अच्छा स्रोत है? तो ये प्रोटीन का अच्छा स्रोत है। ठीक है, और यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी दिया है, तो ये भी एक प्रोटीन का अच्छा स्रोत है। तो इसका right answer option number C, citrus फल यानी खट्टे फल विटामिन सी का श्रेष्ठ स्रोत होते हैं। विटामिन सी का आंवला भी एक अच्छा स्रोत होता है। ठीक है, और विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका आंसर होगा एस्कॉर्बिक अम्ल। ठीक है, और विटामिन ए का, विटामिन ए को कहते हैं रेटिनॉल, बी को कहते हैं थायमिन और सी को एस्कॉर्बिक एसिड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, anaemia is caused due to deficiency of. तो आपके ऑप्शन है vitamin A, proteins, carbohydrates, erythrocytes. तो देखिए दोस्तों, आपको एग्जामिनर ने क्वेश्चन घुमा के दिया है, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इरेथ्रोसाइट। ठीक है, और इरेथ्रोसाइट किसका दूसरा नाम है? तो आरबीसी को इरेथ्रोसाइट कहते हैं। मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में भी बताया था जब हमने साइंस के क्वेश्चन डिस्कस किए थे। अच्छा, मुझे आप व्हाइट ब्लड सेल्स का दूसरा नाम बता दीजिए। तो व्हाइट ब्लड सेल्स को ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है और आरबीसी को इरेथ्रोसाइट्स कहा जाता है। ठीक है, और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो मैंने अभी आपको बताया रेटिनॉल, ठीक है। और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? तो इसकी कमी से रतौंधी रोग होता है, नाइट ब्लाइंडनेस। ओके, और प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकर। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The disease syphilis is transmitted by, syphilis रोग का संक्रमण होता है। तो आपके ऑप्शन है blood, food, sexual contact, contaminated water. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, sexual contact. Okay, और सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से और कौन सा रोग होता है? तो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से होता है एच आई वी एड्स, ठीक है। और एड्स का पूरा नाम क्या है? Acquired immuno deficiency syndrome. Okay, और एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो एड्स दिवस मनाया जाता है एक दिसंबर को, ठीक है। तो आपको ये सब फैक्ट याद रखने हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The only ape found in India is, Bharat में पाए जाने वाले एकमात्र बंदर है। तो आपके ऑप्शन है chimpanzee, hoolock gibbon, leaf monkey, gorilla. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा option number B, hoolock gibbon. Okay, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following material is a sound absorbing material. निम्न में से कौन सा पदार्थ एक ध्वनि अवशोषक पदार्थ है? तो आपके ऑप्शन है कारपेट, पर्दे, गद्दे या ऑल ऑफ these. तो इसका राइट आंसर होगा option number D, all of these. Okay, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which mirror has a wider field of view. किस दर्पण में एक अधिक चौड़ा दृष्टि क्षेत्र है? तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तल दर्पण यानी कॉन्वेक्स मिरर। ओके, और कॉन्वेक्स मिरर और कहाँ यूज किए जाते हैं? तो कॉन्वेक्स मिरर गाड़ी के बैक व्यू को देखने के लिए यूज किए जाते हैं। ओके, और अवतल दर्पण कहाँ पे यूज होते हैं? तो अवतल दर्पण गाड़ी की हेडलाइट में यूज होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। DC device which generate very high voltage is. एक डीसी डिवाइस जो बहुत उच्च वोल्टता उत्पन्न करता है। तो आपके ऑप्शन है transformer, rectifier, DC generator, induction coil. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, DC generator. Okay, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the bright star Polaris is also known as. तो आपके ऑप्शन है north star, south star, the biggest star, the smallest star. तो इसका राइट आंसर होगा option number A, north star. Okay, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the layer of atmosphere close to earth surface is known as. पृथ्वी की सतह से लगी वायुमंडलीय परत कहलाती है। तो आपके ऑप्शन है आयन मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, बाह्य मंडल। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फियर। ओके, और ट्रोपोस्फियर में मौसम से जुड़ी सभी घटनाएं जैसे आंधी, तूफान, वर्षा, बर्फ आदि होती है, ठीक है। और समताप मंडल में क्या होता है? तो समताप मंडल में most important question ozone layer है, ठीक है। और ओजोन का सूत्र क्या है? तो इसका सूत्र है ओ थ्री। ओके, और समताप मंडल में वायुयान भी उड़ते हैं, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है washing soda is chemically known as. तो आपके ऑप्शन है sodium chloride, calcium hydroxide, sodium carbonate, sodium hydroxide. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, sodium carbonate. Okay, और इसका सूत्र क्या होता है? तो धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र होता है N A two C O three, ठीक है। और खाने के सोडे को क्या कहा जाता है? तो खाने के सोडे को सोडियम बाइकार्बोनेट कहा जाता है, ठीक है। और इसका सूत्र है N A H C O three, ठीक है। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है solid carbon dioxide is called. तो आपके ऑप्शन है क्वार्टज, शुष्क बर्फ, क्रिप्टॉन, जीनॉन। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका right answer option number B, dry ice. Okay, अच्छा मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए अक्रिय गैस किसे कहा जाता है। ओके, तो ये थे दोस्तों हमारे आज के most important question. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, हमारे TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहाँ पर हम आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ और इन्फॉर्मेशन शेयर करते रहते हैं। और साथ ही आपकी प्रैक्टिस के लिए क्विज भी चलाए जाते हैं, जो कि आपकी प्रैक्टिस के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहते हैं। तुम्हारे ग्रुप को ज्वाइन कर ले, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में TELEGRAM का लिंक पिन कर दिया है। So that's all for today. Thank you watching and listening. So okay guys, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।